फाइनली वन प्लस ने अपने नाइन सीरीज को लाँच कर दिया मेरे पास आपको दिखाने के लिए बॉक्स तो नहीं है बट आपको इस वीडियो में अन्बॉक्सिंग जैसा जरूर फील आएगा बस बने रहे इस वीडियो में मैं इंट्रो लगा के जस्ट वीडियो स्टार्ट करता हूँ अच्छा फिर बॉक्स के उपर नजर डालते हैं तो बॉक्स है रेड टिपिकल कलर में रेड कलर को देखते ही समझाता है कि ये फोन कितना पावरफुल होगा रेड पावर को डिनोट कर रहा है इस फोन में खेर ये तो बात की बात है अभी बॉक्स के अंदर देखते हैं सबसे पहले अन्बॉक्स करने के बाद तो फोन मिलता है और phone के बाद उसका cover और फिर कुछ documentation रहते हैं जैसे मैं बोलता हूँ उसको love later बोलते हैं फिर main चीज जो उसका charger है वो 65W का है फिर आता है red color का USB-C cable वेल ये तो box के अंदर की content थे अब भी phone की तरफ आते हैं OnePlus ने जो phone का design develop किया है वो बहुती premium है basically तड़ा केदार phone फिर अभी phone के right side में आते हैं तो right side में उसका lock and unlock button मिलता है और just उसके उपर OnePlus का alert slider है left side में देखें तो volume rocker है फिर phone के upper side में देखेंगे तो आपको secondary microphone मिलेगा और basically phone के down side में means नीचे के side में speaker, USB-C port, primary microphone और dual SIM tray मिलेगा और हाँ main बात तो बोलना रही गया इस phone में stereo speaker का support भी मिलता है phone के back side में आते हैं तो center में आपको must सा logo मिल जाता है ये phone जो setup लाता है triple camera का 64MP primary, 50MP wide angle और 2MP mono camera selfie के लिए 16MP punch hole camera के साथ आता है भी इसके feature के पास आते हैं features को highlight करें तो ये phone 6.5 inch के super AMOLED screen के साथ आता है वो भी 120Hz के refresh rate के साथ और जो screen quality है वो definitely एकदम सही है under display fingerprint के साथ ये phone fully user friendly है software fully optimized Android 11 पे run करता है जो processor है वो Qualcomm 888 का है और जो battery मिलता है वो है 4500 mAh मिंच 4500 mAh का आखिर सब feature तो मैंने अभी बोल दिया अगर वीडियो अच्छे लगे लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करना बस फिर मिलते हैं अगले वीडियो में जै हिंद वन्दे मात्रम